आज हमारे पास है OnePlus 11 5G स्मार्टफोन अगर आप लोगोंने भी नया नया ये स्मार्टफोन गरीदा है तो ये वीडियो आपके लिए काफी इंफॉर्मेटिव होने वाली क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कैमरा के कुछ टिप्स और वीडियो ये कुछ टिप्स और जिसका यूज करके आप इसी स्मार्टफोन से काफी इनहांस फोटोगराफी या वीडियो गराफी कर सकते हो तो चलिए करते हैं वीडियो को श्रूर्व अपने वीडियो के अंदर में आप लोगों को बलर मूड का ओप्शन देखने को मिल जाता है और यहां पर से आप अपने बलर मूड को कम्या जादा कर सकते हैं वीडियो के अंदर में और इसका जो आउटपुट आता है वो भी काफी कमाल का है तो ये वाला फीचर्स आप को डेफिनेटली यूज करना चाहिए अपने वन प्लस के अंदर में जिससे जो है आप यूट्यूब वीडियो वगरे भी रिकॉर्ड कर सकते हो और सिनेमेटिक्स मोड में जो है अच्छी खासी वीडियो भी आप निकाल सकते हो आए आप लोगों को इसका सैंपल्स भी मैं दिखा देता हूँ तो यह है इसका सैंपल्स इसमें आप लोगों को बलर मूड देखने को मिलता है काफी अच्छा और एजस वगेरे भी जो है वो काफी सही है हेर लाइन के पास में देख सकते हैं काफी अच्छे मूड में बलर मूड आता है चलिए अप चलते हैं नेक्स की तरफ तो यहां पर आप लोगों को मैक्रो फोटोग्राफिक और तो इसे ऑन गर लीजिए और यहां पर क्या होगा ऑटमाटिक्स में कि जब भी आप किसी फोटोस को नजदीक जाएगा किसी ऑबजेक्ट के तो वह अटमेटिकली जो है जो है मैक्रो मूड आउन हो जाए अब यहां पर high resolutions को set कर लिजे नॉर्मली जब आप लोग फोटो क्लिक करते हैं तो normal camera से आएगा लेकिन high resolutions कर लिजेगा तो आपका फोन के जो camera है वो 50 Megapixels में जो है आपकी photos को निकालेगा और इसका quality होगा वो काफी ही amazing होगा तो काफी सारे लोग जो है इसका options का यूज नहीं करते हैं जिससे उनकी जो photos है वो high resolutions में नहीं आती है अब जो दोस्तों नेक्ट सेटिंग है वो raw footage को ले करके तो आप लोगों को यहां पर चले आना कर ली live अब यहां पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी तो यह काफी कमाल का feature है आप लोगों को यूज करना चाहिए अब जो गाइस नेक्स्ट फीचर से वह filmmaking को ले करके है यहां पर आप लोगों को oneplus के अंदर में एक options मिल जाता का filmmaking का जिसके अंदर में आप लोग जो है अपने नीड के को अपने इस्टर स्पीड लॉग वगरे सारे चीजहों को चीजों करके अच्छी से वीडियो जो है वो बना सकते हैं और यहां से आप लोग जूम भी कर सकते हैं जो कि काफी जादा जूम होता है और जो वीडियो क की क्वालेटी आप लोगों को मालूम है अप एट के तक में जो है इससे वीडियो कर सकते हैं तो यह वाले उप्शन को भी आप लोगों को डेफिनेटली करना चाहिए चले चलता हैं हमारे नेक्ट सेटिंग की तरफ तो इसके लिए आप लोगों को वीडियो के अंदर में तो भाई ओडियो की क्वालिटी जो है वह काफी इन्हांस हो जाएगी और बहुत जादा अच्छी क्वालिटी में आपकी जो है साउंड रिकॉर्ड होगी आपकी वीडियो के साथ में अब जोरिटर से जो आप लोगों को टिफिनेटलि ट्रै करना चाहिए वह फेल्टर का आप लोगों को वीडियो में फिल्टर देखने को मिल जाते हूं और फोटोस में भी लेकिन काफी सारे लोग फिल्टर का फर्क नहीं पड़ेगा और यह जो फिल्टर दिये जाते हैं कि आपके फोटोस के मोड को चेंज करने के लिए जाते हैं तो यह फिल्टर आप लोगों को डेफिनेटली ट्राइक करने चाहिए आप दोस्तों यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर यह वीडियो अच्छी ल यह ओगी ब करने कि लिजली लुझ होगी करने के लुझ हमने से लोगगी हैं झाले करने में शर कायं होुझ हैं हमने से यहाओी लो我们 मैंगा में पत्ने जाते हैं हुझ है